नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका कभी-कभी भागे साथ नहीं देता या ऐसा कर समझ सकते हैं कि आप मेहनत तो बहुत करते हैं पर लगता है जैसे बस हाथ खाली है लास्ट में हाथ खाली है आपको लगएगा इतना करके हमें मिला ही क्या जब आपको लगे कि मुस्किलें बढ़ती जा रही, किसमत का साथ नहीं मिल पा रहा, तब ऐसे में भागे को कोसना बंद करें एक बर अपने हर वेक्ती जीवन में आगे बढ़ने के लिए दिन रात महनत करता है लेकिन हर किसी को सफलता एक ही समान नहीं मिलती कोई वेक्ती थोड़ा कम महनत में ही बड़ी सफलता पा लेता है और कोई वेक्ती लाग प्रयास के बाद भी आगे बढ़ी नहीं पाता आखिर इसके बजह क्या है, कारण क्या है जब पूरी लगन के साथ कारी किये जाया और उसके फल न मिले तो थोड़ी सी निरासा होती है तो घर में जो बरकत नहीं है, जो परिसानिया है, जो बिमारिया है, जो टेंसन है उसके कारण क्या है देखिए पूरे जीवन जब आप महनत करने के बाद भी सिर्फ भर पेट खाना ही आपको नसीब हो, तो मुश्किल बढ़ जाती है वास्तु कहता है, घर में कुछ ऐसी चीजे हैं, जो आपके बरकत को खत्म कर देती है बरकत होने ही नहीं देती और जीवन भर आप परिसानियों का सामना करते रहते हैं वैसे तो घर में परिसानी गरीबी आने के बहुत सारे कारण है लेकिन आज हम वास्तु की बाते करेंगे, फिर बताएंगे कि कैसे और क्या करें जब सब कुछ धुआ धुआ लगने लगे, तो एक बात पहले सबसे पहले आप अपने पूजा अस्थान का गौर करें आप पूजा कहां पे करते हैं, क्योंकि घर का उत्तर पूरब जो कोना है, जिसको हम इसान कोन कहते हैं, पूजा वहीं पर किया करें दूसरी बात, इस कोने में आप भगवान की मुर्तियां रखें, लेकिन मुर्तियों को तस्वीर को ऐसे रखें कि कम से कम गनेज जी की जो तस्वीर है, वो दिवाल के बाहर की तरफ हो, यानि वो घर के अंदर ना रहे क्योंकि गनेज जी के तस्वीर में दरिता का बास होता है, इसलिए हमेशा ऐसा रखें कि उनकी पीठ घर से बाहर की और रहे कुछ न कुछ दान जरूर करें आप जो भी कमाते हैं सो, दो, सो, हजार उसमें से एक रुपया, दो रुपया, दस रुपया जो भी निकले, कुछ न कुछ दान किया करें घर में अगर कोई भी चीज टूटा-फुटा हुआ है, खास कर आपका आइना तूट गया है, संभाल करना रखें, बलकि उसको फेक दें चाहे वो कितना भी किमती क्यानों हो कई बार टूटे वे बरतन भी पड़े होते हैं तो ऐसे बरतन जो यूज नहीं हो रहे हैं, उसको हटा दीजे, कई बार घड़ी, या तो घड़ी कांश तूट जाता है या घड़ी खराब हो गई, या फिर घड़ी में सेल नहीं है, पड़े हुए हैं, दिवाल में टंगे हुए हैं, ऐसा मत रहने दे ये आपके जीवन के जो बरकत है जो आपके आगे बढ़ने की गती है उसको रोक देता है, तो इनसे भी आप बचिये, तो इस तरह की जो चीजें हैं उनसे बाहर निकलने का प्रयास करें जारू पोछा लगाते हैं, तो हमेशा ही नमक या फिटकरी मिले वे पानी से ही लगाएं, और अगर तुटा पुटा हुए जारू है, जारू लगाते हैं चीना मिट्टी के बहुत सारे लोग चीजें खरिदते हैं, खिलोने खरिदते हैं, घर में आपकी तस्वीर है, मुर्तियां हैं, तुटी भी आपने संभाल के रखी भी है, फे भी कॉल से जोइन कर दिया, ऐसा मत कीजे, उसको हटा दीजे, क्योंकि टुटी भी चीजें हमेशा नकायत्मक्ता को बढ़ाता है, सकायत्मक्ता को नहीं, और घर की छट पर कबारी कठा होने न दे, कई बार क्या होता, आप दीपावली की सफाई तो करते हैं, पर सारे कबार आप अपने छट पर रख देते हैं, आम दिनों में भी रखते हैं, घर में जगा नहीं है, तो घर को साफ तो कर लिया, पर छट जो बुद्ध और राहू, यहां पर दोनों मिलकर, गरहन दोस बनाकर बैठ जाएगा, तो यहां पर फिर जीवन में आकस्मिक समस्याएं, बाधाएं आएंगी, दिवाल में सीलन है, दिवाल फट चुके है, इन सभी चीज़ों को ठीक करें, दरवाजा बाहर बंद करते, खोलते, अगर आवाज आ रही है, चर-चर की, तो उसको तुरंत आप दरवाजे में तेल या ग्रिस डालें, जिन से की वोट ठीक हो जाए, नहीं तो ये चीज़ें भी आपके जीवन में बरकत नहीं होने देती, अब आपके पास एक जोड़े नहीं, बलकि 8-10 जोड़े जोड़े हैं, पहनना एक ही को है, बाकी ऐसे ही पड़े हुए हैं, नए हैं, फेका भी नहीं जाता, किसी को देने का मन नहीं करता, कीमती है, लेकिन क्या करेंगे रखकर, ऐसे जूते सी परिसानिया लाएंगे, इसलिए जो पहनते हैं, उसको रखें, बाकी का हटा दे, लंबे समय से पड़ा हुआ जाड़ू भी नकात्मा कुर्जा को बढ़ा देता है, और घर में परिसानिया लाता है, तो ऐसे जाड़ू को दिपावली के अगले दिन जब आप लक्षमी को अंदर करेंगे, बाहर करेंगे, उसमें बाहर निकाल दीचेगा, और जो आपके घर में खास कर बहुत सब्सक्राइब करेंगे तो इस तरह से आप चीजों को अगर धीरे-धीरे करके क्लीन करेंगे, तो बरकत होने लगेगी, एक बात की तो गारंटी है, अब आपके बहुत सारे कपड़े हैं पुराने, आपने यूही गठल बांद के रखा है, पहली बात तो गठल बांद के कोई भी चीज़ ना रखें, मोटली, पोटली बांद के जिसको कहते हैं, जब भी आपको रखना हो उसमें आप रसी धागा, मोटा धागा रसी बांद कर रखें तो वो अलग चीज़ पर पोटली ना पड़ा है, यहां तक कि उन के गोले हैं, रसी के गोले हैं, उसको ठीक करें या फिर हटा दें, क्योंकि ये गोले हमेशा उलजने बढ़ाएंगे, और आपको बरकत नही सफाई करनी चाहिए, यह नहीं कि घर का बाहर गंदा है, घर सफाई नहीं, घर के आसपास के अरिया को भी साप सुत्रा रखें, क्योंकि द्वार बेग होना भी बहुत बड़ा दोस लगता है, तो इन छोटी-छोटी चीजों का अगर आप ध्यान रखेंगे, तो बरकत कोई भी कुछ मांगने आता है, तो गुरु बार के दिन छोड़ कर अन्य दिनों में जरूर दान करें, और पवित्रता के साथ ही धर्म गरंत पढ़ें, अगर कोई रात में आपके घर में लहसन प्याज मांगने आता है, तो भूल कर भी ना देवर ना बरकत चली जाएगी, और परिशानिया घरा जाएगी, किचन में पेसाव ना करें, इस बात का हमेसा ध्यान रखें, ये भी परिशानिया लाती है, और तुटी फुटी भी कंगी भी परियोग मत कीजिएगा, और साथ ही आपके जो जैसे की रात के समय खास कर, दही किसी को ना दे, कोई कितना भी मांगने आ जाए, भूल कर भी ना दे, बाकी चीज़ें आप दे भी दे, पर दही मत दीजिएगा, लक्षमी चली जाएगी, साथ ही घी और दूद, इन चीज़ें को भी रात में देने से बशना चाहिए, आपके घर में कोई महमान आते हैं, कितने भी आप उनकर नहीं बनत करें, और कई बार क्या होता है, आप बड़ा सा रोटी का कौर ले लेते हैं, आधा मुँ में दाथ से काट कर खा लिया, आधा हाथ में है, तो ऐसा ना करें, ये भी बरकत को खत्म करता है, और चाबल कभी किसी को ना दे, याद रखिए चाबल, क्योंकि चाबल से लोग अक पैसे लेकर ही दें, कुछ पैसे ले ले ले, फिर दे नमक, क्योंकि कई बर पडोसी आ जाते हैं, तो आ जाते हैं, तो पैसे लेकर दें, और पैसे उधार साम के समय में मत दीजिएगा, वर ना बरकत खत्म हो जाती है, कई बार क्या होता है, आप के घर में दीपक जला जाड़ू पोचा भूल कर भी मत लगाईएगा, माता पीता का अफमान ना करें, किसी भी गरीब बेकती है, कोई लाचार इंसाने, उसका आप मजाक मत उड़ा है, नहीं तो उसकी जो आसू है, उसको जो कस्ट हुआ है, वो आपको पढ़ जाएगा, तो इन चीजों का ध्य और रोज असनान जरूर करें, तो छोटी-चोटी बातों का ध्यान रखकर आप घर में बरकत ला सकते हैं, जीवन की परिसानियों से आप बाहर निकल सकते हैं, क्योंकि जब आप जान जाते हैं, क्या चीज है जो आपकी जीवने में परिसानिया ला रहा है, तो घर में मकड के जाले हैं उसको साफ करें घर पर कबूतर चत पर दाना बिलकुल भी ना डाले टपकता हुआ जो नल है वो कहीं नहीं आपके पैसे भी बहा ले जाता है उसको ठीक करवाएं नमक कभी भी किसी को हातों हात ना दे और ना ही रात के समय दूद दही घी नमक लहसन प्याज किस साम के वक्त भूलकर भी किसी को उधार ना दें पैसे ना दें क्योंकि लक्षमी साम के समय घर में आती है इसलिए तो धूब-दीब जलाय जाता आ है और साम होने के बाद अन्हिरा होने के बाद कुछ Executive आइस समझना है तो हम सिर्फ आपकी जानकारे के लिए एक खास बात अगर आप चाहते हैं बरकत हो घर के मुख्य दरवाजे के ठीक ऊपर एक गनेश जी की तस्वीर लगाएं यह तस्वीर आपके घर के अंदर की तरफ होगा और गनेश जी की पीट बाहर की तरफ यानि कि ऐसे बरकत होने लगती है धन आने लगता है लेकिन याद रखिए गनेश जी की तश्वीर जब भी लगाएं घर के अंदर की तरफ से अगर माल लेते आपके घर में बाहर की तरफ से लगा हुआ है तस्वीर तो अंदर से भी ठीकु वही पर एक तश्वीर लगा दे ताकि दोस् पर मिलेंगे.